आज हम Pie Chart के बारे में सीखेंगे। चलिए एक दिलचस्प उदाहरण से Pie Chart की समझ बनाएं। मीना ने अपने घर के आंगन में फूलों के कुछ पौधे लगाए हैं। प्रतिदिन वह फूल इकट्ठा करती है। आज उसने चमेली, गेंदा और गुलाब के फूल इकट्ठा किए हैं, जिनकी संख्या इस प्रकार है। चलिए इस जानकारी को एक मजेदार रूप में निरूपित करें। यहाँ फूलों की कुल संख्या 30 धन 20 धन 10 बराबर 60 है। यहाँ चमेली के फूलों की संख्या 30 है, जो कि कुल संख्या का तीस बटे साठ यानी कि एक बटे दो भाग है। इसी तरह गेंदे के फूलों की संख्या कुल संख्या का बीस बटे साठ भाग यानी कि एक बटे तीन भाग है और गुलाब के फूलों की संख्या कुल संख्या का दस बटे साठ भाग यानी एक बटे छह भाग है। हम एक संपूर्ण वृत्त का मान 60 फूल मानेंगे। चूंकि एक संपूर्ण वृत्त का केंद्रीय कोण यानी सेंट्रल एंगल 360 डिग्री होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि 60 फूलों को 360 डिग्री का केंद्रीय कोण निरूपित करता है। चमेली के फूलों की संख्या संपूर्ण 60 फूलों का एक बटे दो भाग है। यह संख्या हम एक त्रिज्यखंड यानी सेक्टर से निरूपित करेंगे, जिसका केंद्रीय कोण एक बटे दो गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर एक सौ अस्सी डिग्री है, यानी आधा वृत्त है। इसी तरह गेंदे के फूलों का भाग एक बटे तीन गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर एक सौ बीस डिग्री के केंद्रीय कोण वाला त्रिज्यखंड बनाकर तथा गुलाब के फूलों का भाग एक बटे छह गुणा तीन सौ साठ डिग्री बराबर साठ डिग्री के केंद्रीय कोण वाला त्रिज्यखंड बनाकर निरूपित किया जा सकता है। यहाँ हमने वृत्त के विभिन्न त्रिज्यखंडों यानी सेक्टर्स के रूप में कुल फूलों की संख्या का विभाजन निरूपित किया है। ऐसा निरूपण जिसमें आंकड़ों को वृत्त के त्रिज्यखंडों द्वारा दर्शाया जाता है, एक Pie Chart कहलाता है।
Pie chart हमें एक संपूर्ण का उसके भाग से संबंध बताता है। जैसे यहाँ चमेली के 30 फूल, फूलों की कुल संख्या 60 का आधा है। इसी तरह गुलाब के 10 फूल, फूलों की कुल संख्या 60 का एक बटे छह भाग है और गेंदे के 20 फूल, फूलों की कुल संख्या का एक बटे तीन भाग है। इसी के साथ Pie chart हमें विभिन्न भागों में तुलना करने के लिए भी सहायता करता है। जैसे त्रिज्य खंडों के माप देखकर यह कहा जा सकता है कि गुलाब के फूलों की संख्या के तुलना में गेंदे के फूलों की संख्या दोगुनी और चमेली के फूलों की संख्या तिगुनी है। Pie chart में प्रत्येक त्रिज्यखंड का केंद्रीय कोण उसके द्वारा निरूपित सूचना के समानुपाती होता है। जैसे यहाँ चमेली के फूलों की संख्या को निरूपित करने वाला केंद्रीय कोण चमेली के फूलों की संख्या के समानुपात में है। इस तरह से कुल संख्या निश्चित हो और यदि चमेली के फूलों की संख्या में वृद्धि होती है तो संगत त्रिज्यखंड के माप में भी वृद्धि होगी। या इसके विपरीत यदि चमेली के फूलों की संख्या कम होती है तो संगत त्रिज्यखंड का माप भी कम होगा। जरा सोचिए, क्या हम विभिन्न केंद्रीय कोण ज्ञात करने के लिए एक एक विधि का प्रयोग कर सकते हैं? चलिए हम बताते हैं। हम जानते हैं कि एक संपूर्ण वृत्त का केंद्रीय कोण 360 डिग्री होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि 60 फूलों को 360 डिग्री का केंद्रीय कोण निरूपित करता है। इस तरह से एक फूल को 360 डिग्री बटे 60 बराबर 6 डिग्री के केंद्रीय कोण से निरूपित किया जा सकता है। अब चमेली के फूलों की संख्या 30 है, इसलिए इस संख्या को हम 30 गुणा 6 डिग्री बराबर 180 डिग्री से निरूपित कर सकते हैं। इसी तरह आप एक एक विधि के प्रयोग से विभिन्न केंद्रीय कोण प्राप्त कर सकते हैं। आज हमने Pie chart बनाना सीखा। अगले वीडियो में हम Pie chart के कुछ और मजेदार उदाहरण देखेंगे।